हेलो जैन सभी एनडीए ऑफिसर्स, फाइनली आपका एक स्टेज जो है वो फिनिश हो चुका है, आपका रिटन एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। अब आपका आगे का प्रोसीजर चलेगा एसएसबी मेडिकल इस तरीके से। तो आपका एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। हमारे पास है सेट ए GAT का, जिसकी हम आंसर की देखेंगे और साइंस पोर्शन का सॉल्यूशन देखेंगे, कैसे आपके क्वेश्चंस थे, क्या उनका आंसर था, क्या आपकी अप्रोच रहनी चाहिए थी, उसको हम डिस्कस करेंगे। और आपको कंप्लीट जो है आंसर की यहाँ GAT की मिलेगी, जिससे आप एनालाइज कर सकते हो अपना स्कोर और आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको एसएसबी की तैयारी करनी है या अगले अटेम्प्ट की तैयारी करनी है या दोनों की करनी है, तो वो आप डिसाइड कर सकते हो। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे साइंस का पोर्शन, एक बार देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इंग्लिश की और जीएस की भी आंसर की यहाँ पे बता दूंगा। तो चलो भाई साइंस के 50 क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे भाई फर्स्ट पेज पे कोई क्वेश्चन नहीं है साइंस का, यहाँ पे भी नहीं है। यहाँ से स्टार्ट, यहाँ से आपके स्टार्ट। तो भाई क्वेश्चन नंबर 61 ये कह रहा है commercial unit of electrical energy जो कि किलोवाट आवर है वो किसके इक्वल है। भाई सिंपल किलोवाट आवर आपको बताया था कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी, इसको कन्वर्ट करके मैंने 2-3 चैप्टर्स में आपको बताया है, चाहे वो यूनिट एंड डायमेंशंस हो, इलेक्ट्रिसिटी हो, कई जगह बताया। तो इसका आंसर आपका आता है 3.6 × 10⁶ जूल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है which of the following statement regarding a current carrying solenoid is not correct। तो यहाँ पे करंट कैरिंग सोलेनॉइड की बात हो रही है, तो क्या अंदर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म होती है? बिल्कुल होती है। क्या जो है बार मैग्नेट के सिमिलर होती है इसकी फील्ड लाइंस? बिल्कुल होती हैं। उसके अलावा आपका magnetic field inside solenoid increase करता है करंट के साथ, बिल्कुल आपका एम्पियर सर्कुलर लॉ से आया था कि field is equal to mu naught N I, तो आई के साथ बिल्कुल इंक्रीज करेगी। Soft iron bar inserted inside the solenoid, the magnetic field remains the same. जब हम सॉफ्ट आयरन कोर को अंदर रखते हैं सोलेनॉइड में तो फील्ड को वो इंक्रीज कर देता है, कांस्टेंट नहीं रहती। तो ये वाली बात गलत है क्योंकि उसने not correct पूछी थी, गलत वाली पूछी थी। नेक्स्ट भाई ये कह रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है made up of two equal parts by volume, one part has density इतना, दूसरा है इतनी, एवरेज डेंसिटी निकालनी। तो यहाँ पे आपके दो पार्ट है, दोनों की वॉल्यूम सेम है, डेंसिटी अलग अलग है। तो पहला पेयर मान लो रो और आपका V volume, दूसरे का है 2 रो नॉट और V volume. तो यहाँ पे आप एवरेज डेंसिटी किसी भी चीज़ का एवरेज होता है, जैसे एवरेज वेलोसिटी भी बताया total displacement upon total time, average speed बताया total distance upon total time, ऐसे ही average density total mass upon total volume. तो इसका मास का फॉर्मूला क्या होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो आपके पास इसका मास आ गया, यानी यहाँ पे लिख लेते हैं थोड़ा सा इस तरफ, पहले का मास आपके पास आ गया m1 रो we और m2 आपके पास आ गया 2 रो not we. तो यहाँ पे इन दोनों को ऐड करोगे आपकी एवरेज डेंसिटी will be 3, दोनों का ऐड करोगे 3 रो not we upon आपका वॉल्यूम we plus we आपका 2v, v से v cut गया, ये आपका आ गया 3/2 रो नॉट. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, आपका बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है प्रेशर कुकर। भाई प्रेशर कुकर कितनी बार बताया आपको कि प्रेशर कुकर से प्रेशर क्रिएट होता है, उससे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट बढ़ने की वजह से कुकिंग फास्ट हो जाती है। पहाड़ों में प्रेशर कम होता है, बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है, तो कुकिंग आपकी स्लो हो जाती है। ठीक है, तो इसलिए वहां खाना पकने में ज्यादा समय लगता है, तो इंक्रीज कर देता है बॉइलिंग पॉइंट कौन, प्रेशर कुकर। नेक्स्ट है which of the following wavelength जो आपकी भाई एक्सरे में लाई करेगी, तो एक्सरे में भाई आपकी ये क्या आ जाएगा, 1 नैनोमीटर है जो आपकी लाई। चलो भाई आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इलेक्ट्रिक बल्ब है जो इतनी वोट की सप्लाई से कनेक्ट है, वोल्ट की, और करंट इतना ड्रॉ कर रहा है, पावर बतानी है। तो वोल्टेज और करंट में VIP formula है आपका, power is equal to VI। तो यहाँ पे आप V SI units में रख दो 220 और करंट को रखोगे तो 600 मिली एम्पियर है, तो मिली के लिए 10 की पावर -3। इसको सोल्व करोगे तो -3 के लिए 3 0 कट गई, 22 इंटू 6, 22 इंटू 6 आंसर है जो कि आपका आ जाएगा 132 वोट। तो आंसर आ गया ए 132 वोट। आगे बढ़ जाओ भाई, ये कह रहा है पिच बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा, लाउडनेस, एम्पलीट्यूड, पिच, फ्रीक्वेंसी। क्या बढ़ेगा भाई, फ्रीक्वेंसी। तो कह रहा है which one of the following reactivity series, वो रिएक्टिविटी सीरीज विद वाटर। तो वाटर के साथ रिएक्टिविटी बताया था, Poso call me a cute zebra I like her calling sweet goat. तो cute zebra I like her calling, तो आपका ए ही ऑप्शन है जिसमें बता रखा है जिंक सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, फिर उससे कम आयरन, उससे कम लेड, फिर कॉपर। कोल्ड वाटर पे कौन सा फ्लोट करेगा, तो भाई जितने भी आप पोटेशियम, लिथियम, सोडियम ये फ्लोट करते हैं, तो यानी ऑप्शन नंबर आपका क्या हो गया, सी।
कौन सा कैपेबल नहीं है इलेक्ट्रिसिटी? इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन के लिए एक ही कंडीशन बताई है, mobile ions, free charge ions आपके होने चाहिए, यानी फ्री आयंस होने चाहिए, मूवेबल आयंस होने चाहिए। तो कॉपर सल्फेट भी आयनिक कंपाउंड है, ये भी। शुगर जो है उसमें आयंस नहीं होते सॉल्यूशन में। नेक्स्ट है डीप सी डाइवर्स को ब्रीद करने के लिए they carry cylinder of oxygen mixed with, तो भाई कौन सा यूज होता है? हीलियम, ठीक है, हीलियम। नाइट्रोजन यूज करते हैं तो रिएक्टिविटी बढ़ जाती है, जब प्रेशर बढ़ता है तो ज़्यादा रिएक्ट करता है, यानी मिक्स हो जाता है ब्लड में, तो उससे दिक्कत आती है, इसीलिए deep sea divers helium mixed cylinder लेके जाते हैं। इनमें से कौन सा भाई कंपाउंड थर्मल डिकम्पोजिशन दिखाता है? तो सिल्वर ऑक्साइड सिल्वर और ऑक्सीजन में टूटता है हीट करने पे। Electrical signal nerve cell in human body is enabled by, तो आपका भाई सोडियम और पोटेशियम दोनों जो है आपके इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में हेल्प करते हैं, ज़्यादा सोडियम करता है बट दोनों करते हैं आपके, ठीक है, तो सोडियम एंड पोटेशियम दोनों। सिल्वर आर्टिफैक्ट्स भाई किससे खराब होते हैं? कोरोजन का क्वेश्चन है, बताया था बार बार, कॉपर कॉपर कार्बोनेट बनता है आपका, आयरन से आयरन ऑक्साइड बनता है, और सिल्वर से सिल्वर सल्फाइड बनता है आपका, तो इसका आंसर सी हो गया। ह्यूमन आई जो है पास दूर की चीजें देख पाती है, तो ये पावर ऑफ अकोमोडेशन, ये अकोमोडेशन है आई की, तो accommodation will be the answer. ये कह रहा है which of the following hormone increases the heart beat in mammals, तो भाई हार्ट बीट कौन बढ़ाता है? स्ट्रेस हार्मोन, आपका लाइफ सेविंग हार्मोन यानी एड्रेनलिन, जो किडनी के ऊपर ग्लैंड है एड्रीनल, वो ग्लैंड सिक्रीट करती है एड्रेनलिन। ये कह रहा है भाई डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया था, कह रहा है फैट पे कौन असर करता है, तो भाई फैट आपका ऑप्शन में जो दिया है उनमें लाइपेज और बाइल जूस, तो आपका आंसर क्या आ गया? बी। ट्रिप्सिन पेप्सिन वैसे आपका उसको प्रोटीन डाइजेस्ट करते हैं, अमाइलेज स्टार्च को, इसीलिए आपका एक ही आंसर बचा। ये कह रहा है which of the following statement animal cell और प्लांट सेल से है भाई सेल वॉल और उस पर, तो प्लांट सेल के पास सेल वॉल भी होती है, अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी, एनिमल सेल के पास सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। लिम्फ जो है टिश्यू है, इसका रिजेम्बल्स किसको करता है? तो भाई आपका लिम्फ होता है लाइक बिना ब्लड जो कॉर्पस्कल से सेल्स हैं उनके बिना लिक्विड, तो ये प्लाज्मा को रिजेंबल करता है, कलर भी सेम होता है दोनों का, येलो येलो। ग्लूकोज साइटोप्लाज्म में भाई आपका टूट जाता है पायरुवेट में और साथ में कुछ एनर्जी बनती है, बाद में ये पायरुवेट ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी के हिसाब से क्या करता है, ब्रेक करता है, ठीक है।
तो यहाँ पे भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the nature of velocity time graph for a car moving with uniform acceleration. Uniform acceleration है, VT graph, यानी v equal change होगी इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम्स पे, तो answer will be straight line. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा भाई, स्ट्रेट लाइन आ जाना। नेक्स्ट एम्पलीट्यूड जो है किसकी यूनिट्स में मेजर होता है, यानी एम्पलीट्यूड और किसकी यूनिट्स सेम, एम्पलीट्यूड होता है maximum displacement from mean position, तो आंसर क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा। अगला है current 0.6 ampere is drawn by an electric bulb for 10 minutes, तो कौन सा amount of electric charge that flows through the circuit. तो करंट और टाइम देके चार्ज पूछा है, करंट इनटू टाइम। तो यहाँ पे एसआई यूनिट का ध्यान रखना है, करंट आपका 0.6 आ जाएगा, टाइम 10 मिनट इंटू 60, तो ये आपका हो गया 1 0 से 1 0 कट गई, 6 6 36 10 360, तो answer will be 360 coulomb. Answer क्या आ जाएगा भाई, 360 कूलम जो है इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ तक मामला क्लियर चल रहा है, बढ़िया क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, टेंशन कम हो रही है, तो आगे बढ़ जाओ। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है डीसी जनरेटर किस प्रिंसिपल पे काम करता है। जनरेटर है तो Faraday law of magnetic induction पे कर रहा है। Presence of magnetic field can be determined, तो किसकी मदद से डिटरमाइन कर सकते हो, तो मैग्नेटिक निडल डिफ्लेक्ट होगी in presence of this devices. Next बढ़ते हैं, which of the following statement about speed and velocity is correct. तो वेक्टर स्केलर पूछ रहा है, एस से स्पीड, एस से स्केलर, we से वेलोसिटी, we से वेक्टर, तो answer will be D. Bronze भाई किसका, कॉपर एंड टिन का अलॉय होता है, तो ऑप्शन नंबर बी। इनमें से किसके पास वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं है, तो blue vitriol copper sulphate 5 H2O, washing soda के पास 10 H2O, इसके पास मोर सोल्ट के पास 6 H2O, potassium permanganate KMnO4 इसके पास नहीं है। बी स्टिंग कौन सा एसिड रिलीज करती है, तो भाई bee sting nettle leaf sting इतनी बार बताया, फॉर्मिक एसिड या फिर मिथनोइक एसिड। कह रहा है वेजिटेबल ऑयल को सॉलिड मार्गरीन वगैरह किसका यूज करके, तो ये आपका घी।
नेक्स्ट देखो भाई, ये कह रहा है कितने स्ट्रक्चरल आइसोमर बनेंगे पेंटेन के। तो आइसोमर होते हैं जो अलग अलग ज्योमेट्री हो, तो इसके कितने बनेंगे भाई देख लो। एक कार्बन को यहाँ ले आए, दूसरा जा नहीं सकता, दो भी नहीं जा सकते, तो ये बन रहे हैं भाई तीन आपके, तो आंसर क्या आ जाएगा 3। ठीक है, इसके अलावा कुछ और बनाने की कोशिश करोगे तो इन्हीं जैसा बनेगा सेम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 108, ये कह रहा है vapours of sulphur escaping from volcano, वो सॉलिड क्रस्ट बना लेते हैं, तो किसका एग्जाम्पल है? यानी वेपर्स से सॉलिड, यानी सीधा आपका क्या हो रहा है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन ज़्यादा यूज होता है आपका किसके लिए, इससे जो सॉलिड से डायरेक्ट गैस बन जाए तो उसका उल्टा क्या होता है डिपोजिशन। बड़े भाई आगे ड्राई आइस कह रहा है भाई कौन सा प्रोसेस इन्वॉल्व करते, तो वो भी एक सबलाइम है सॉलिड CO2। Next है भाई C4H8 किसकी होमोलोगस सीरीज से बिलोंग करता है, तो CXH2X H2X, तो उसका डबल है तो ये किसका है एल्कीन का। ठीक है भाई, कह रहा है कौन सा प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है जो स्टमक सिक्रीट करता है, तो भाई कौन सा है पेप्सिन। ट्रिप्सिन जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है। नेक्स्ट देखो भाई, कह रहा है which of the following will resulted when an animal cell is surrounded by a medium with lower concentration of water. तो एक सेल है बाहर लोअर कंसंट्रेशन है पानी की, तो पानी अंदर से बाहर जाएगा and cell will lose water. ठीक है, सेल will lose water.
Digestive enzymes are present in, किसमें डाइजेस्टिव एंजाइम्स भरे हुए हैं? क्या आ रहा है भाई? डाइजेस्टिव एंजाइम्स किसमें भरे होते हैं? Lysosomes. After fertilization fruit and seed, तो फ्रूट बनता है ओवेरी से, सीड बनता है ओव्यूल से। नेक्स्ट भाई कह रहा है दो कन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ इतनी इतनी है, तो यहाँ पे बतानी है कि नेट पावर कितनी होगी। तो पावर का एक ही फॉर्मूला पड़ा है, तो ये आ गया P1 plus P2। ठीक है भाई, तो यहाँ पे आपको पावर ऐड करनी है सिंपली निकाल के। तो आप इस केस में क्या करोगे, ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना है, पावर ऐड करने से पहले इंडिविजुअल पावर निकाल लो, जिसका 50 है उसकी निकालोगे आप, पहले इसको मीटर में चेंज करो 1/2, तो पावर कितनी आ गई P1 की वैल्यू प्लस 2 डायोप्टर। उसके बाद आपकी P2 की वैल्यू 25 है तो 25/100 1/4 उल्टा करो 4 प्लस 4 डायोप्टर, तो 4 और 2 6 डायोप्टर। आंसर क्या आ गया, B plus 6 dioptre. अगला कह रहा है इनमें से कौन सा पावर का फॉर्मूला नहीं है, तो P is equal to VI।
ठीक है, एक तो ये हो गया ओम्स लॉ से आई की वैल्यू रख दो, क्या आएगी I R, आई की जगह क्या आएगा we by are, तो आ गया V square by R. V की जगह रख दो तो वी की जगह रख दो I R, तो आ जाएगा आई स्क्वायर are. ये I square R V square by R, ये फॉर्मूला क्या है आई स्क्वायर बाय are, जो फॉलो नहीं हो रहा। Refractive index of crown glass दे रखा 3/2 सेंटीमीटर, वो 3/2। स्पीड ऑफ लाइट एयर में सी है तो उसमें क्या होगा, तो यहाँ पे भाई 3/2 दे रखा, स्पीड ऑफ लाइट we है, उसके अंदर सी है, तो भाई यहाँ पे क्या आ जाएगा, स्पीड सी है तो क्या होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का formula, speed in another medium into that medium. हुआ भाई, सिंपल वैल्यू पुट करनी थी, यहाँ पे इसकी वैल्यू रख दो 3/2, इस सी का पता ही है तो 3/2 सी आ गया। एक मिनट, वेलोसिटी निकालनी किसकी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अंदर क्राउन ग्लास, ठीक है, ये वी नीचे आएगा सी ऊपर आएगा, तो वी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, ठीक है भाई, तो इसका उल्टा कर दोगे तो कितनी आ जाएगी 2/3 c। ठीक है भाई, क्लियर है मामला। आगे देखें, देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा था volume of a sealed packet is 1 litre, उसका मास है 800 ग्राम, तो 800 ग्राम मास है तो डेंसिटी निकल जाएगी भाई, मास अपॉन वॉल्यूम, ये आ गई 0.8 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। आगे कह रहा है पैकेट को पहले 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के वाटर में रखा, फिर एक लिक्विड में, तो बताओ तो भाई इसकी डेंसिटी और इसकी डेंसिटी दोनों की ज़्यादा वाटर से, मतलब पैकेट से, the packet will float in both, the packet will float in water and sink.
सिंपल पेंडुलम का कह रहा है कि भाई मास डबल कर दिया, लेंथ हाफ कर दी, नया टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला मास पे डिपेंड नहीं करता, 2 पाई रूट एल बाई। तो यहाँ पे भाई आपका क्या आ जाएगा, मास से कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, लेंथ से आपका क्या पड़ेगा भाई, लेंथ जो है आपकी क्या कर दी उसने, हाफ कर दी, तो L by 2 करेगा तो √2 आएगा, 1 बाई √2, यानी टाइम पीरियड का क्या हो जाएगा, T by √2। चलो भाई आगे देख लो, in which of the following devices the light energy is converted into electrical energy. तो लाइट एनर्जी से बिजली कहाँ बनती है भाई, सोलर सेल में। एलईडी में आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से लाइट एनर्जी बनती है। चलो भाई ये कह रहा है which of the following is not है, ये आपका भाई उसका आ गया। तो भाई कितने प्यारे प्यारे क्वेश्चन थे आपके। ये देखो लास्ट में कुछ क्वेश्चंस और हैं, लास्ट में कुछ क्वेश्चंस और हैं। ये कह रहा है sonar is a device that is used to measure. Sonar के बारे में पता है, कह रहा है उसमें कौन सी वेव्स यूज करता है, तो अल्ट्रासोनिक वेव्स इस्तेमाल होती है। अल्ट्रासोनिक वेव्स की मदद से क्या करता है भाई, सोनार काम करता है। उसके बाद कह रहा है स्पीड ऑफ साउंड वेव्स के बारे में, तो स्पीड ऑफ साउंड वेव्स में बताया था मैंने कि डेंसिटी से बढ़ती है, यानी सॉलिड में ज़्यादा, लिक्विड में कम, गैस में और कम। टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा स्पीड ज़्यादा होगी, ह्यूमिडिटी जितनी ज़्यादा होगी स्पीड ज़्यादा होगी। तो speed of sound in steel ज़्यादा होती है वाटर से, सही बात है क्योंकि स्टील सॉलिड है, वाटर लिक्विड है। स्पीड ऑफ साउंड एयर में डिक्रीज करती है विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, ये तो गलत है, यही आंसर है। स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीज करती है with increase in temperature. Speed of sound wave in water is higher than that in air, बिल्कुल सही बात है। तो गलत स्टेटमेंट कौन सी है, B. The part of human ear जो वेरिएशंस को ऑडिबल साउंड वेव्स को सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है, तो ये काम किसका है भाई, कॉक्लिया का। Which of the following metal most commonly used for making filament, तो फिलामेंट बनाने के लिए tungsten. Bullet of mass 10 gram is horizontally fired with velocity इतना, तो रिकॉइल बतानी है। तो रिकॉइल के लिए भाई पहले इसका मोमेंटम निकाल लो, इसका मोमेंटम निकालोगे तो इसकी मोमेंटम कितनी आ जाएगी, 1/1000, इसकी आ गई 3 kg metre per second, 3 kg metre per second, और ये 1 kg का मास है तो इसके लिए निकालो मास इंटू वेलोसिटी, वेलोसिटी आएगी 3 मीटर पर सेकेंड।
और रिकॉइल है तो -3 मीटर पर सेकेंड। तो आंसर क्या आ गया यहाँ पे, सी आ गया। लास्ट क्वेश्चन देख लो साइंस का, फिर आपको इंग्लिश की और जीएस की आंसर की बताऊंगा, वहां से आप मैच कर सकते हो अपना इंग्लिश और इसका। तो यहाँ पे वही माइक्रोफोन क्या करता है, हमारा जो साउंड हम बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके आगे जो है भेज देता है, ठीक है, आगे जो है ट्रांसफर कर देता है। चलो ये तो आपके इसमें मार्क रहेंगे। अब देखते हैं हम स्टार्ट करते हैं बाकी का पोर्शन, जैसे इंग्लिश वगैरह बाकी इन सब का पोर्शन स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ताकि आप मैच कर पाएँ। तो भाई यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, human craving for comfort leads to encourage the human complacency आएगा, डी ऑप्शन। क्या पूछे हैं इसमें आपके, इसमें आपके पूछे हैं भाई अपोजिट, अपोजिट बताने हैं, तो आंसर क्या आएगा भाई, क्रेविंग का कंप्लेसेंसी, कंप्लेसेंट हो गया। His writings on the subject are obscure, तो इसका आ जाएगा भाई आपका ऑब्वियस। ऑब्सक्योर मतलब धुंधली सी या फिर वो आपकी वेग सी, ऑब्वियस मतलब सटीक। Achievements of the team have been monumental, monumental मतलब आपका बहुत हिस्टोरिक, लेकिन आपका अपोजिट पूछा है तो अनइम्प्रेसिव, ठीक है। His frail appearance was considered a merit, तो यहाँ पे फ्रेल मतलब आपकी छोटी, डी क्या आ जाएगा इसका, बिग आ जाएगा। फोर्थ का एक मिनट, तो भाई फोर्थ का आपका क्या आ जाएगा, appearance was considered a merit, sturdy, तो इसका आंसर है भाई सी, स्टर्डी। फिफ्थ है, novel depicts the hapless status of certain sections of the society, तो हैपलेस का उल्टा यहाँ पे क्या आएगा भाई, फॉर्चुनेट। आगे बढ़ जाओ भाई, her ideas have always been eccentric, तो इसमें आएगा normal. The land appears to be parched. Question number 7, तो 7 का आएगा भाई wet. Newly made road was smooth, तो यहाँ पे भी स्मूथ का उल्टा rutted. Plentitude is one of the major cause of environmental degradation, plentitude. चलो भाई आगे बढ़ते हैं। Scholar quoted in irrefutable evidence on a trial.
तो भाई क्वेश्चनेबल। नेक्स्ट में साइनोनिम्स है भाई, फटाफट से मलाइन का बता देना है आपका क्या आएगा, स्लेंडर। वैक्स्ड, वैक्स्ड का मतलब क्या आ जाएगा भाई आपका, डिस्प्लीज्ड। प्री कंसेप्शन, तो प्री कंसेप्शन का आपका आएगा कंसीट। मॉर्टल, मॉर्टल का यहाँ पे। नेक्स्ट कह रहा है itinerary of group visit to hills, तो शेड्यूल। ठीक है भाई, 10 तक हो गए। तो यहाँ पे भाई 16 देखो नेक्स्ट, तो हार्नेस मीन्स कंट्रोल। यहाँ पे भाई 18th के अंदर क्या आ जाएगा, बी कैटास्ट्रॉफिक। 19 के अंदर डी अनपेड। ठीक है, 20 तक हो गया। 20 का क्या आएगा भाई, सी ऑप्शन। ठीक है, 19 का डी, उससे पहले बी। चलो 21 देखो, order of words in sentence, तो यहाँ पे भाई आपका सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है, तो 21 का आएगा ए, 22 का आपका आ रहा है डी, 23 का यहाँ पे बी, 22 का डी हो गया, 23 का यहाँ पे B, next question D, next question D, 26 का, तो यहाँ पे भाई आपका क्वेश्चन नंबर 26 में आ जाएगा सी, 27 में आपका आ जाएगा डी, 28 के अंदर आपका बी, 29 के अंदर ए, 30th का सी। 31 स्पोर्टिंग एरर्स के हैं भाई, आपको एरर निकालनी थी इस क्वेश्चन में, बतानी थी किस पार्ट में एरर है आपकी, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर 31 तो आपका सी पार्ट में एरर है। उसके बाद ए पार्ट में एरर है इन दोनों के, Rahim was one of that और सुजीनी वाला। 34 का, तो यहाँ पे भाई मिलाते जाओ आप लोग। तो 37 का ए, 38 का बी, 39 का बी, 40 का भी B. On below there are some idiom phrases, idiom phrases दे रखे हैं भाई, सीधा आंसर बताना। क्वेयर फिश, तो यहाँ पे आपका strange person. Eat like a bird, तो बहुत कम खाना। लॉक हॉर्न्स, तो question number 43 B option. 44, 45, 46, 47। उसके बाद 48 में पर्ल ऑफ विजडम, तो इसका आएगा बी। उसके बाद be in the seventh heaven 49 का आएगा extremely happy. Be in the red, red में होने का मतलब है जिसमें वो करना मनी एक बैंक्स। ये थे आपके इंग्लिश के 50 क्वेश्चंस। अब आपके जीएस के बच गए 100 क्वेश्चन, आपने ऑलरेडी मैच कर लिए हैं, ठीक है। अब आप जो है जीएस के मैच करेंगे क्वेश्चंस और फिर आप अपना स्कोर देखेंगे क्या GAT और मैथ्स दोनों क्वालिफाई हो रहे हैं या नहीं।
उसके अलावा फिर टोटल कट ऑफ से ऊपर होने चाहिए। तो यहाँ जो जो बच गए आपके वो बता देते हैं। तो 51 का यहाँ पे बी ऑप्शन है, 52 का डी, 53 का बी, 54 का आपका क्या है बी, 55 का आपका आंसर है भाई सी, 56 का, 57, 58, 59, question number 60 D option. Science करा चुका हूं। चलो क्वेश्चन नंबर 81, तो 81 का है सी ऑप्शन, 82 का है ए ऑप्शन, 83 का सी ऑप्शन, 84 का ए ऑप्शन। चलो 85 से देख लो आगे, 85 का आपका आएगा बी, 86 का आएगा बी, 87 का आपका आएगा ए, 88 का ए, 89 का आएगा बी, 90 का सी, 91 का सी, 92 का बी, 92, 93, 94, 95, 96, 97 का आएगा सी, हो गया। वैसे ये देखो 115 से देख लो, 115 का आएगा बी, 116 का भी बी, 117 का बी, 118 का डी, 118 का यहाँ पे है डी, 119 का भी डी है, 120, 121, 126, 120, 122 का बी, 124, 125, 114, चलो भाई यहाँ से देखो 126, तो 126 का आपका सी ऑप्शन, 126 का आएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है 127 का ए, 28 का बी, 29 का ए, 30 का डी। तो यहाँ पे भाई ये हो गए आपके कहाँ तक, 130 तक। 137 का यहाँ पे भाई डी ऑप्शन, 138 का सी ऑप्शन, 139 का ए ऑप्शन, 140 का क्या आएगा ए, 141, तो यहाँ पे 142 का क्या आ जाएगा भाई बी ऑप्शन, 143 का सी ऑप्शन, 144 का बी ऑप्शन, उसके बाद फिर साइंस के स्टार्ट हो गए जो कि मैं करवा चुका हूँ। तो एक बार क्रॉस कंफर्म कर देना, कोई क्वेश्चन गलती से गलत ना बता दिया हो या तुम्हें लगता है कि वो गलत है तो उस पर आप अपने विचार दे सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पूरी GAT की यहाँ पे आपकी आंसर की है ये, इसमें आपकी इंग्लिश के भी मार्क्ड हो गए, ये सेट ए का है, ये इंग्लिश के भी सारे मार्क्ड आपके 100% क्वेश्चंस मार्क्ड हैं, यानी ए से लेके जेड तक, यानी 1 से लेके 150 तक आपके सारे मार्क्ड हैं आंसर्स। देखो तो आप यहाँ से क्वेश्चन अगर आप दूसरे सेट के भी हो तो भी इजीली मैच कर लोगे। पेपर के पेपर शफल होते हैं, एक एक क्वेश्चन सफल नहीं होता। तो भाई सारे मार्क्ड हैं इसके अंदर, आप देख सकते हैं। ये है कंप्लीट आंसर की, ठीक है। तो ये कंप्लीट आंसर की है भाई, तो मैच कर लेना, जिसका अच्छा खासा स्कोर बन रहा है, ठीक है, वो आगे का प्रोसीजर की तैयारी कर लो, वरना दोबारा से अपनी कमियां देख के फिर से एक बार रिटर्न की तैयारी कर लो, ठीक है। तो ये आपकी आंसर की एक बार कमेंट्स में बता देना, अगर आपको मेरी ऑनलाइन क्लासेस से, ऑफलाइन क्लासेस से, या फिर आपका जो बूस्टर सीरीज़ थी, या MCQ के सेशंस थे, MCQ marathon थी, ठीक है, या फिर आपके PYQ session थे, इस टाइप के जितने भी आपके सेशंस थे, अगर उनसे कोई भी हेल्प मिली है आपको, वहाँ से पढ़ के आपका पेपर में जो है क्वेश्चंस हुए हैं, तो do tell me, comments में ज़रूर बताना, ठीक है। ये आपको आंसर की पूरी <clears throat> sold टिक लगी हुई, क्योंकि अगर आपका अलग अलग सेट होगा तो ये टिक लगी हुई आंसर की ज़रूरी है, क्योंकि आपके में क्वेश्चन की सीक्वेंस थोड़ी सी अलग होगी, तो सिर्फ सीक्वेंस से पता नहीं चलेगा, ठीक है। उसके अलावा भाई जो लोग अनअकैडमी से तैयारी करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं। आपका प्ले स्टोर पे ऐप मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप जाओगे, अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करोगे अगर, ठीक है, तो यहाँ पे भाई अनअकैडमी 1 भी आपके लिए आ रहा है 6 को, ठीक है। तो उसके अलावा भाई आप यहाँ पे अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करते हो, जैसे यहाँ पे NDA या कुछ और है तो वो सेलेक्ट करके CDS वगैरह आप यहाँ देख सकते हो कैसे क्या क्या सब्सक्रिप्शन है, आइकॉनिक है आपका, ठीक है। उसमें आपको हार्ड नोट्स मिलेंगे और सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, प्लस के प्रायोरिटी मिलेगी, लाइव क्लासेस डाउट सॉल्व में, प्लस में आपके नोट्स सॉफ्ट कॉपी में मिलेंगे और आपको कोर्स वगैरह की एक्सेस मिलेगी सारी।
ठीक है। लाइट सब्सक्रिप्शन भी है जिसमें आप सिर्फ मॉक टेस्ट वगैरह दे सकते हो। उसके अलावा भाई आपका नए बैचेस की बात करें तो ये देखो आपका कमांडो 4.0 बैच शुरू हो रहा है आपका 2 दिन में, 2 दिन बाद कमांडो बैच शुरू हो रहा है, तो आप अभी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो अगर आपको अनअकैडमी से पढ़ना है, एक जगह सारे सब्जेक्ट चाहिए तो आपके यहाँ पे जो है टीचर्स सारे आपके टॉप टीचर्स टॉप फैकल्टीज से आप पढ़ सकते हो एक नॉमिनल से चार्जेस में, ठीक है। 2 दिन में शुरू हो रहा है आपका, ठीक है। टॉपिक वाइज नोट्स भी मिलेंगे आपको, टीचर्स सारे, टेस्ट सीरीज वगैरह सब यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपके बैचेस आते रहेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस बैच या फिर डाउट सॉल्विंग बैच, ये सारे जो बैचेस थे ऐसे ही आपके अगले इस साल भी आएंगे। तो आप जो किसी से भी पढ़ सकते हो सिंगल सब्सक्रिप्शन से। बस आपको यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन पे जाना है, LWS 10 लगा के आपको कौन सा लेना, मान लो प्लस लेना है, 2 साल का लेना है, 16,000 का मिल रहा है, LWS 10 लगाओ आप और आपको यहाँ डिस्काउंट मिलेगा। वो सब्सक्रिप्शन आपको 14,400 मिल रहा है, यानी आपको 10% डिस्काउंट मिल रहा है। तो आप यहाँ से अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। ठीक है भाई, तो ये थी आपकी पूरी आंसर की। इसकी PDF आपको learn with Sumit Telegram channel पे मिल जाएगी, ठीक है। वहाँ से आप देख सकते हो, वहाँ आपको आंसर की मिल जाएगी, वहाँ से मैच करके बता सकते हो आपका स्कोर कितना बन रहा है, ठीक है। और अच्छा खासा बन रहा है तो SSB की तैयारी शुरू कर दो, मतलब गाइडेंस या फिर अपनी पर्सनैलिटी में वो चेंजेस, थोड़ा इंग्लिश वगैरह इम्प्रूवमेंट या जो भी आप पर्सनैलिटी इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं वो सारा कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा भाई आपको यहाँ पे अगर ऑफलाइन में पढ़ना है तो learn with sumit का ऑफलाइन सेंटर है आपका द्वारका के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आप आके ऑफलाइन देख सकते हो सिलेक्शंस जो LWS family की तरफ से जिनके सिलेक्शन में रोल रहा है वो सब है ये, ठीक है। तो ऑफलाइन बैच जिसकी टीम मैं आपको दिखा दे सकता हूँ 19 तारीख से शुरू है, ठीक है। 19 तारीख से आपका ऑफलाइन बैच शुरू है। ये देखो आपका ऑफलाइन बैच है 19 तारीख से, ये देखो भाई बस। तो 19 सितंबर से टीम LWS offline centre जो कि द्वारका के अंदर है, तो ऑफलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है। रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो, आपको नंबर्स वगैरह नीचे भी रिफ्लेक्ट हो रहे हैं जहाँ से आप और जानकारी ले सकते हो और LWS offline centre का पार्ट बन सकते हो। PG वगैरह अकोमोडेशन वगैरह सब अवेलेबल है। उसके अलावा आपका जो वो है SSB भी आपको मिल रही है साथ में, ठीक है। तो SSB साथ में आपको फ्री मिलेगी, ठीक है, कोई अलग से उसका चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे, वो भी आपके ऑफलाइन बैच के साथ साथ आपको जो है मिलेगी, ठीक है।
चलो भाई, I hope answer की आपने मैच कर ली होगी और आपका अच्छा खासा स्कोर बने, I wish that, ठीक है। और आप जो एसएसबी की तैयारी करो, एसएसबी निकालो, मेडिकल में सेलेक्ट हो जाओ, मेडिकल फिट हो जाओ, लिस्ट में नाम हो आपका, और आप जो है NDA यानी नेशनल डिफेंस एकेडमी ज्वाइन करें और अपने देश का, अपनी जो आपकी सोसाइटी है, आपके गांव का, अपने शहर का, अपनी फैमिली का, अपने रिलेटिव्स का, अपना खुद का, सबका नाम रोशन करें। तो भाई मिलते हैं अब आपका ऐसे ही आपका नए बैच में मिलेंगे। अब तब तक जो आप थोड़ा ब्रेक लेना है ब्रेक ले लो, आपको तैयारी करनी है स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलो मिलते रहेंगे। जय हिंद, टेक केयर।